नमस्कार टू ऑल the aspirants, जय हिंद। My name is Prateek and I welcome you all to SSBCrackExams. दोस्तों, रिसेंटली हमें israel और palestine के बीच में वापस से टेंशन्स देखने को मिले हैं। हाल ही में israel के एयरफोर्सेस ने बहुत ही भारी संख्या में Gaza Strip में एयर स्ट्राइक्स कंडक्ट किए हैं और इसके वजह से कई पैलेस्टीन्स की मौत भी हुई है। आज के वीडियो में ये डिस्कस करना बहुत ही ज़रूरी है कि पूरा मामला है कैसा, क्या इसका बैकग्राउंड है, और यहाँ पे सबको पता होना चाहिए कि हाल ही में भारत में आए israel के फॉरेन मिनिस्टर जो यहाँ पे टूर पे थे, जैसे इनको इस बात की खबर मिलती है ये वापस अपने देश चले जाते हैं। तो बहुत ही सीवियर मामला है, हमें इसको बड़े ही इनडेप्थ में समझना पड़ेगा। और क्या ये आने वाले टाइम में वॉर का रूप लेगा या नहीं लेगा, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और मामले को समझते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, israel के एयरफोर्सेज ने मैसिव यहाँ पे एयर स्ट्राइक्स कंडक्ट किए Gaza Strip में और इसमें लगभग तेरह पैलेस्टीन्स की मौत भी हुई है। इसमें से तीन की अगर हम बात करें तो Islamic Jihad जो एक मिलिट्री ग्रुप है, इनके कमांडर्स मारे गए हैं। और यहाँ पे बाकी Civilians जैसे तीन बच्चे हो गए, सॉरी चार बच्चे और तीन महिलाएं आपको देखने को मिलती है, जो एक्चुअली इन्हीं के, जो ग्रुप है मिलिट्री ग्रुप, इन्हीं के फैमिली को बिलोंग रखते थे। और लगभग बीस लोग यहाँ पे घायल हुए। तो बहुत ही शुरुआती दौर में आपको यहाँ पे मैसिव लेवल का टेंशन देखने को मिला है। अब यहाँ पे बात करते हैं इस मैप की। ये मैप बहुत ही ज़रूरी है समझना। आप यहाँ पे देख सकते हो इस मैप को, the second one, ये israel का मैप है और जो ग्रीन शेडेड रीजन है ये पैलेस्टीनी वाले रीजन हैं। तो दो आपको रीजन्स देखने को मिल रहे हैं, एक ईस्टर्न साइड में वेस्ट बैंक वाले रीजन और वेस्टर्न साइड में आपको यहाँ पे गाजा देखने को मिल रहा है। तो ये हाल ही में देखा जाए ये पूरा इंसिडेंट आपको गाजा के साथ देखने को मिला है। और यहाँ पे बहुत ही फेमस आपका ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम हमास है, ये अभी इस पूरे सिनेरियो में नहीं है। अभी कौन सा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है मैं आपको आने वाले यहाँ पे स्लाइड से जरूर बताऊंगा, अंत तक बने रहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा जो एयर स्ट्राइक कंडक्ट हुआ है ये नॉर्मली आपको गाजा के सदर्न एरिया में देखने को मिला है, जैसे आपका खान यूनिस का एरिया हो गया। चलिए बात करते हैं अभी हमें हाल ही में आज के दिन में हमें क्या करंट अपडेट देखने को मिली है। तो यहाँ पे israel ने आपका यहाँ पे पूरा एयर स्ट्राइक कंडक्ट करते हुए अब तो ये जो मौत की संख्या है ये चौबीस हो चुकी है। इसमें पांच विमेन और पांच चिल्ड्रन भी देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ही सीवियरली आपके यहाँ पे मारे जा चुके हैं। और यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि इस पूरे यहाँ पे मूवमेंट में इजरायली फोर्सेस के द्वारा जो गाजा का एक कमांडर था, रॉकेट यूनिट का इंचार्ज था, इसको भी मारा गिराया है खान यूनिस के एरिया में, मतलब सदर्न एरिया में। तो ये चीज़ पता होना चाहिए कि दो हज़ार इक्कीस के बाद से गाजा से वापस से आप देखो israel का जो सिचुएशन है पूरा ख़राब होते जा रहा है। तब तो ग्यारह दिन तक पूरा आपको एक युद्ध वाला हालत देखने को मिला था दो हज़ार इक्कीस में, और वैसा सिचुएशन शायद आपको इस भी आप कह सकते हो साल में देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं, ये बोला जा रहा है कि ये जो अटैक हुआ है it is actually perhaps the single deadliest, uh, single deadliest Israeli attack in Palestine regions. तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों। और यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इसी साल की डेटा के हिसाब से लगभग जितने भी इजरायली रेड्स हो चुके हैं लगभग 100 से ज़्यादा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, रेड्स कंडक्ट देखने को मिलेंगे, और ये बहुत ही बड़ी बात है। चलो इतने लोग आपके मारे गए तो आप खुद सोचो कि वैल्यू इसकी क्या हो सकती है। अब बात करते हैं कि नॉर्मली अभी देखा जाए तो जितने भी israel अटैक्स हो रहे थे ये हो रहा था वेस्ट बैंक में। आप यहाँ पे देख भी सकते हो कि बहुत महीनों से israel और वेस्ट बैंक, आप यहाँ पे इस मैप को देखो, israel का वेस्ट बैंक के साथ बहुत डिस्प्यूट अभी हाल ही महीनों में चल रहा था। बट 2 मई के अभी रिसेंट की बात से अगर देखा जाए तो गाजा आपके सिनेरियो में आ जाता है और गाजा का जो एरिया है that is around 140 square miles. और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा आपको, अ, जो स्ट्रॉन्ग पोजीशन में देखने को मिलते हैं गाजा में, ये हमास का टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पे अगर मैप में देखें तो ये जो गाजा एरिया है ये मेडिटेरेनियन सी के बिल्कुल तट में देखने को मिलता है वेस्टर्न साइड में, और यहाँ पे इसके सदर्न साइड में आपको इजिप्ट देखने को मिलता है। तो मैपिंग करना बहुत ही ज़रूरी है जो भी हमारे इंपॉर्टेंट जो हमें इवेंट्स देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं गाजा की, तो गाजा एक बहुत ही डेंसली पॉपुलेटेड वाला इलाका है, बहुत ही घनत्व वाला इलाका है। तो यहाँ पे अगर कुछ भी मान लो अटैक्स होते हैं तो यहाँ पे बहुत भारी संख्या में मौत हो सकती है। और यहाँ पे लगभग 2 मिलियन पैलेस्टीनियंस का यहाँ पे पूरा पॉपुलेशन है। ये जैसे मैंने बताया साउथ में इजिप्ट के साथ बॉर्डर अपना यहाँ पे शेयर करता है, और यहाँ पे हमास रूल टेरिटरी, मतलब ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन आपको यहाँ पे बड़े स्ट्रॉन्ग फुटप्रिंट्स में देखने को मिलता है। अब यहाँ पे israel ने लगभग 15 साल से इसको यहाँ पे ब्लॉकेड करके रखा हुआ है, मतलब यहाँ पे इस एरिया में, ये जो आप मैप देख रहे हो, ये जो पूरा एरिया है रेड लाइन वाला पूरा, इनको यहाँ पे जो ट्रेड रूट है, जो भी यहाँ पे जो आप कह सकते हो व्यापार वगैरह होता है, इसको पूरा बंद कर दिया गया, लगभग 15 साल हो गए israel के द्वारा। और यहाँ पे वेस्ट साइड में अगर देखोगे तो ये मेडिटेरेनियन सी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे वेस्ट बैंक की अगर बात करें, जैसे आप यहाँ पे मैप में देख सकते हो, वेस्ट बैंक आपका यहाँ पे जॉर्डन रिवर पे आपको देखने को मिलता है। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं which is actually the most important, कि ये आखिर ये पूरा इंसिडेंट इतना ज़्यादा लाइमलाइट में आया कैसे, मामला पूरा है क्या। तो यहाँ पे हुआ क्या था दोस्तों कि जो रॉकेट अटैक गाजा के द्वारा आए थे, देखो शुरुआत तो आपको ऐसे देखने को मिलती है कि Islamic Jihad जो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, आ, इसका आ, गाजा का, यहाँ के फॉर्मर स्पोक्स पर्सन जिनका नाम है हादेर अनान, ये एक्चुअली israel फोर्सेस के कस्टडी में थे और ये हंगर स्ट्राइक में थे, और ये लगभग 87 डेज बाद इनकी यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पे बदले के भाव में यहाँ पे गाजा में जो ये इस्लामिक ग्रुप है, जो ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे रॉकेट्स यहाँ पे लॉन्च करना शुरू कर दिया israel के यहाँ पे खिलाफ। तो इसके रिटेलिएशन में israel ने क्या किया, Air Strikes कंडक्ट किए, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। और जो फोर्सेज है इसका नाम है इजरायली डिफेंस फोर्सेस आईडीएफ बोला जाता है। और इन्होंने जिस ऑपरेशन यहाँ पे कंडक्ट किया है, इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन शील्ड एंड एरो, जिसके तहत 40 फाइटर जेट्स यहाँ पे गए और यहाँ पे इन्होंने कई सारे हेलीकॉप्टर्स हो गए, जो भी यूनिट्स थे गाजा के, सबको यहाँ पे क्या कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया। और यहाँ पे बोला जा रहा है इनके द्वारा कि इन्होंने 10 इस्लामिक जिहाद जो टारगेट्स थे उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है, साइट्स को डिस्ट्रॉय कर दिया है जहाँ पे सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर हो रहे थे गाजा में। तो ये बहुत ही भीषण युद्ध में आपको यहाँ पे तब्दील होने को मिल सकता है। अब बात करते हैं कि ये जो ग्रुप है इस्लामिक जिहाद ग्रुप, ये हाल ही में बड़ा चर्चा में तो था नहीं। आपने गाजा के बारे में अगर कभी 2021 में जब युद्ध वाली स्थिति तब भी बन रही थी, तब आपने सुना था हमस के बारे में, वो भी आपका ऐसा बड़ा स्ट्रॉन्ग फुट आपको वहां पे देखने को मिलता है। ये इस्लामिक जिहाद के बारे में समझते हैं ये क्या है। तो इसको पहले यहाँ पे दोस्तों palestine इस्लामिक जिहाद के नाम से जाना जाता था और इसके कई सारे नाम हैं, जैसे अल कुद्स ब्रिगेड्स है, इसका यहाँ पे हरकत अल जिहाद, अल इस्लामी फी फिलिस्तीन, कई सारे नाम है, जैसे इस्लामिक जिहाद palestine है, इस्लामिक जिहाद palestine फैक्शन है, और इवन यहाँ पे इस्लामिक होली वॉर के नाम से भी इसको बोला जाता है। तो कई नाम है बट काम तो वही है। अब बात करते हैं यहाँ पे इसका पूरा फाउंडेशन कब हुआ। इसका फाउंडेशन आपका 1981 में देखने को मिलता है। और ये पहले देखो, ये एक बहुत बड़ा ग्रुप आपको इजिप्ट में देखने को मिलता है जिसका नाम है मुस्लिम ब्रदरहुड। और यहाँ पे स्पेसिफिक बोलूँ तो यहाँ पे इजिप्शियन सुन्नी इस्लामिस्ट ग्रुप, ये मुस्लिम ब्रदरहुड वाला ग्रुप है इजिप्ट का। तो यहाँ से दो जो फाउंडर्स है ये क्या करते हैं, इस ग्रुप को छोड़ देते हैं। ये बात कह के कि यहाँ पे जो मुस्लिम ब्रदरहुड वाला ग्रुप है ये बड़ा लिबरल बन रहा है, ये उतना रेडिकल नहीं बन रहा है। और यहाँ पे इस चीज़ का यहाँ पे हवाला देते हुए जो दो palestine फाउंडर्स थे ये निकाल अपने आप को यहाँ से एक अपने आप को यहाँ से हटा देते और फिर बाद में क्या करते, अपना खुद का नया ग्रुप बनाते जिसका मैंने यहाँ पे नाम बताया इस्लामिक जिहाद। क्योंकि इनका सिंपल सा मतलब था कि ये बहुत ही मॉडरेट ग्रुप है, लिबरल है और हमें यहाँ पे कोई लिबरल एक्टिविटी नहीं करनी, हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ israel से बदला लेना है। तो ये बात देखने को मिलती है। अब यहाँ पे बात करते हैं हमस और यहाँ पे इस्लामिक जिहाद में आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। दोनों आपको गाजा में ही देखने को मिलते हैं, ये हमस भी और ये इस्लामिक जिहाद टेररिस्ट ग्रुप। फर्क ये है कि हमस का जो ग्रुप है ये बड़ा एक सिविलियन पॉलिटिकल विंग की तरह भी काम करता है, इलेक्शंस कंडक्ट करता है, कंटेस्ट वगैरह करता है और गाजा को गवर्न करता है। वेरेस अगर यहाँ पे दोस्तों मैं इस्लामिक जिहाद ग्रुप की बात करूँ तो ये कोई पॉलिटिकल विंग नहीं है या ये कोई सिविल बीच में आपका रहना नहीं चाहता है। इसका सिंपल सा मकसद है कि हमें यहाँ पे रेडिकल बनना है, हमें यहाँ पे बदला लेना है और इनका यहाँ पे कहना है कि हमें यहाँ पे बिल्कुल भी लिबरल नहीं बनना है, हम यहाँ पे एक आर्म्ड ग्रुप की तरह israel का यहाँ पे सामना करना चाहते हैं। हमें कोई टू स्टेट सोल्यूशन नहीं चाहिए कि भैया israel को भी फायदा हो हमें भी फायदा हो, ना, हमें सिर्फ और सिर्फ अपना यहाँ पे palestine चाहिए। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं कि इनका जो गोल है इस्लामिक जिहाद ग्रुप का, यहाँ पे israel को यहाँ पे नेस्तनाबूद करना है, ये इनका यहाँ पे पूरा इरादा है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना पसंद करूंगा, ये चाहते हैं कि 1948 से पहले जो इस्लामिक स्टेट हुआ करता था, मतलब israel से पहले, वैसे ही सिचुएशन ये लाना चाहते हैं। तो अब I hope देखते हैं आने वाले टाइम आपको क्या अपडेट देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि ये बड़ी हैरानी वाली बात है, बड़े जियोपॉलिटिकल सिचुएशन में होता ही होता है कि भले ही ये एक सुन्नी ग्रुप है, ये Islamic Jihad, ये जो एक टेररिस्ट आउटफिट है, ये एक्चुअली है एक सुन्नी ग्रुप है, बट ये आपका बहुत ही हैरान करने वाली बात है, ये ईरान जो एक शिया कंट्री है उसके साथ इसके बड़े स्ट्रॉन्ग लिंक्स हैं और इसके कई सारे बेस आपको बेरट, लेबनान या फिर आपको दमस्कस सीरिया में भी देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पे इस मैप में देख सकते हो, ये पूरा मिडिल ईस्ट का मैप है। ये है, आप देख सकते हो, ये वाला एरिया आपका israel वाला आपका ये एरिया है, ये है सीरिया का डेमस्कस, और यहाँ पे लेबनान देख सकते हो। मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, आपको यहाँ पे अच्छे से दिखेगा। ये आपको छोटा सा ब्लू रीजन देखने को मिल रहा है कि लेबनान, लेबनान का कैपिटल है बेरट और ये दमस्कस सीरिया का है। और इसका जो लिंक है Islamic Jihad का, ये ईरान से बहुत आपको देखने को मिलता है। चलो अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि इसके बड़े स्ट्रॉन्ग लिंक्स हैं। बहरहाल ये एक सुन्नी ग्रुप है, ईरान आपका यहाँ पे शिया ग्रुप है, दोनों आपको पता है इनका एक तरीके से कट्टर दुश्मन है। बट वो बोला जाता है ना कि भैया दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त होता है, वही सेम चीज़ है। और इनके बड़े ही क्लोज लिंक्स देखने को मिलते हैं ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के साथ और यहाँ पे शायती ग्रुप हजबुल्ला के साथ। चलो अब यहाँ पे बात करते हैं, क्या ये जो इतना बड़ा जो टेंस सिचुएशन है, क्या ये आने वाले टाइम में और वर्स हो सकता है? तो यहाँ पे बताना मैं पसंद करूंगा कि अगर Islamic Jihad जो यहाँ पे गाजा का बड़े एक्टिव आपको यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है, अगर यहाँ पे आने वाले टाइम में अगर ये हमस के साथ या फिर हमस इनके साथ अगर हाथ मिला लेता है तो you never know, आने वाले टाइम में जो सिचुएशन है बहुत ही आपका वर्स्ट हो सकता है। तो ये चीज़ बताया जा रहा है कि अगर हमस ने डिसाइड कर लिया कि मैं यहाँ पे Islamic Jihad को बैक करूंगा अगेंस्ट the Israel, तो सिचुएशन बहुत ही बद से बदतर हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों कि भारत के एंगल से आखिर हुआ क्या था। israel के फॉरेन मिनिस्टर जिनका नाम है एल कोहिन, है ना, ये आए थे भारत के दौरे में। नौ मई को इनका पूरा यहाँ पे ट्रिप था, दो तीन दिन के लिए आए थे। और यहाँ पे ये सारे सिचुएशन सुनने के बाद ये वापस से इनको क्या होना पड़ा, इनको यहाँ पे तेल अवीव जाना पड़ा। इनको यहाँ पे जो जो ट्रिप था बड़े शॉर्ट करना पड़ा। और यहाँ पे पूरा जो इनका ट्रिप था मुंबई तक ग्यारह मई तक चलने वाला था, मतलब आज की बात है। बट यहाँ पे सडन चेंज की वजह से इनको यहाँ पे वापस जाना पड़ा। ये प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से मिल भी चुके हैं और हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर से भी मिल चुके हैं। आप यहाँ पे इस ट्वीट में भी देख सकते हो। I hope आपको ये जो इवेंट था जो बहुत ही डिस्प्यूटेड चलते आ रहा है बहुत टाइम से, वापस ही क्रिएट हो गया है और क्या आने वाले टाइम में युद्ध में आपको कन्वर्ट होगा या नहीं होगा, मैं आपको यहाँ पे बहुत ही जल्द अपडेट देता रहूंगा।
तो गाइस यहाँ पे बात करना पसंद करेंगे। अगर आपको यहाँ पे ssbinterview की तैयारी करनी है तो SSBCrackExams हमेशा इसके रिगार्डिंग कोर्स लाते ही लाता है, बहुत ही इफेक्टिव अफोर्डेबल प्राइस में। दोस्तों अगर आप यहाँ पे बहुत ही सीरियसली डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हो जैसे nda, afcat, cds, तो यहाँ पे SSBCrackExams हमेशा इसके लिए बहुत ही अमेजिंग कोर्स लाता है और आपको इसको बिल्कुल कंसीडर करना चाहिए। दोस्तों डोंट फॉरगेट, अगर आपको हमारा कोई भी कोर्स अवेल करना है तो आपको यहाँ पे कोड वॉरियर टेन जरूर लगाना चाहिए। वॉरियर हो तो वॉरियर टेन कोड लगाओ और हमारे यहाँ पे सारे कोर्सेज में टेन परसेंट का डिस्काउंट पाओ। तो गाइस मैं इसी के साथ मैं आपको मिलता हूँ कई नए टॉपिक के साथ। Till then bye, take care दोस्तों, जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssbinterview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।